हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Whistle Blowing क्या होता है। तो Whistle Blowing के बारे में आज मैं आपको पढ़ाऊंगा कि इसके फीचर्स और इसके टाइप्स क्या हैं। पार्ट 1 के नोट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे और ये जो टॉपिक बताए हैं इसके यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा कोई और भी नोट्स चाहिए या फिर कोई और किसी भी COMMERCE SUBJECT से रिलेटेड नोट्स आपको लेने हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको उस चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब दोस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे कि Whistle Blowing क्या होता है। तो Whistle Blowing के बारे में अगर हम देखें तो आपके सामने लिखा है the term whistle blowing can be defined as raising a concern about a wrong doing within an organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब कुछ गलत हो रहा हो या गलत हुआ हो या हो रहा है, उन सब के रिगार्डिंग एक तरीके की विसल ब्लो हो जाना, यानी एक तरीके का कह लो आपके सामने रेजिंग अ कंसर्न, उसके बारे में चर्चा होना शुरू हो जाना, उसके बारे में बात फैलना शुरू हो जाना, ये सारी चीज़ें क्या हैं, विसल ब्लो। विसल ब्लो होना यानी कुछ ना कुछ गलत हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उसके रिगार्डिंग वॉइस उठाना। और ये करता कौन है, that is whistle blower. कौन होता है वो आपके सामने लिखा है, is a person who exposes misconduct comma alleged dishonest और illegal activity occurring in an organisation. कोई ऐसा पर्सन जिसने कुछ गलत किया, मिसकंडक्ट है, कोई डिसऑनेस्ट पर्सन है, कोई इलीगल एक्टिविटी करने वाला पर्सन है, वो सारा का सारा जो भी कह लो ये कौन है, यानी ये क्या कहलाता है, that is whistle blower. तो विसल ब्लोअर कौन होता है, Whistle Blowing किसे कहते हैं, ये सारी आपको मैंने अभी दे दी है इन्फॉर्मेशन। अब दोस्तों इसके बारे में हम पढ़ेंगे इसके फीचर्स। तो इन फीचर्स में सबसे पहला पॉइंट है इंडिविजुअल एक्ट। ये एक इंडिविजुअल एक्ट होता है, that is a person और अ ग्रुप ऑफ पर्सन इसमें होते हैं। ठीक है जी, बहुत ईजी पॉइंट था ये वाला। दूसरा आता है मॉरल मोटिव। मॉरल मोटिव क्या कहता है, the whistle blowing is done for a public good rather than for some selfish motive. Whistle blowing क्या है, एक तरीके की कह लो कि ये पब्लिक के वेलफेयर के लिए की जाती है, ना कि किसी सेल्फिश मोटिव के लिए। तो एक मॉरल मोटिव सामने निकल के आता है। ठीक है जी। फिर आता है reasonable belief. The whistle blower believes that the conduct for an activity reported is inappropriate. एक रीजनेबल बिलीफ बना हुआ है, जो विसल ब्लोअर है वो ये देखता है कि जो भी एक्टिविटी रिपोर्ट की गई है वो इनअप्रोप्रिएट है इसके अंदर, यानी मतलब जो भी विसल ब्लोअर ने, यानी सीधी सी बात है Whistle Blowing के अंदर कोई भी एक्टिविटी अगर की गई है तो वो क्या मानी जाएगी, रिपोर्ट जो भी रिपोर्ट की गई है एक्टिविटी वो क्या मानी जाएगी, इनअप्रोप्रिएट मानी जाएगी। इसके अलावा आ जाता है वॉलंटरी एक्ट होता है ये तो it is a voluntary and deliberate as there is no legal obligation. इसमें कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं होती, इसलिए ये एक वॉलंटरी एक्ट है, तो आप जब मर्जी यानी अपनी इच्छा के अनुसार इसे किया जाता है। फिर आता है हमारे पास कॉलिंग अटेंशन। एक तरीके की हमारी अटेंशन होती है, आ, कह लो कि means calling attention of a proper authority to something which is wrong. एक तरीके का अटेंशन यानी एक तरीके का आपकी और आपको दिखाना कि कुछ ना कुछ तो गलत है, आप उसकी ओर ज़रा देखो, यानी कुछ अगर गलत हो रहा है तो उसकी ओर अटेंशन दबाना, उसकी ओर अटेंशन लेकर जाना किसका, किस में आता है, Whistle Blowing के अंदर आता है। इसके अलावा एक लास्ट पॉइंट आता है आपके सामने, expectation of positive response. Whistle blowing इसलिए भी की जाती है या इसलिए भी इसके अंदर हम Whistle Blowing करते हैं ताकि जो रिस्पॉन्स है वो हमें पॉजिटिव मिल सके, यानी जो भी हमें रिस्पॉन्स मिलेगा वो हम इस उम्मीद में Whistle Blowing करते हैं कि वो पॉजिटिव रिस्पॉन्ड ही होगा, फिर चाहे किसी भी चीज़ के रिलेटेड वो चीज़ यानी विसल ब्लो की गई हो। ठीक है जी, तो ये हो गए हमारे फीचर्स। अब फीचर्स कर लिए, मीनिंग कर लिए, तो आपके सामने अब आएंगे लास्ट हमारा आज का जो इस वीडियो का टॉपिक है वो है टाइप्स। तो टाइप्स कौन-कौन से हैं Whistle Blowing के? नंबर वन आपके सामने आता है इंटरनल Whistle Blowing. क्या होता है ये? It refers to disclose about the improper conduct of a person within an organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब एक पर्सन ने कुछ गलत काम किया है वो होती है that is internal whistle blowing. और ये इसलिए की जाती है for the purpose to get the matter investigated in accordance with the organisational rules and procedure. ये इस पर्पस के लिए की जाती है ताकि जो इन्वेस्टिगेटेड मतलब टू गेट द मैटर, ताकि जो मैटर इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है रूल्स एंड प्रोसीजर्स के रिगार्डिंग उसमें कुछ ना कुछ देखा जाए। यानी सीधी सी बात है कि एक ऐसी Whistle Blowing जो within an organisation regarding the rules and procedures को चेक करने के लिए की गई हो, ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड रेगुलेशंस को इन्वेस्टिगेट करने के मैटर से की गई हो, वो होती है that is internal whistle blowing. ठीक है, फिर आता है external whistle blowing. It refers to disclosure to outside agencies such as media, enforcement authorities and public interest group. जो ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट ना करते हुए कुछ ऐसा ऐसे मतलब मीडिया हो गया, एनफोर्समेंट अथॉरिटीज़ हो गए या पब्लिक इंटरनेट इंटरेस्ट ग्रुप्स हो गए, उनके रिगार्डिंग कोई डिस्क्लोज़र दे, यानी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा कुछ नहीं है, कोई आउटसाइड एजेंसी है उसके रिगार्डिंग आप अगर कोई इन्फॉर्मेशन दे रहे हो विसल ब्लो की, वो कहलाती है एक्सटर्नल Whistle Blowing. ठीक है जी, ऑर्गेनाइजेशन उसमें नहीं आता।
फिर आते हैं पर्सनल Whistle Blowing के बाद। तो पर्सनल Whistle Blowing क्या कहते हैं? When a person or a class of a person is subjected to immoral behaviour is the disclosure is known as personal whistle blowing. मतलब कोई ऐसा पर्सन या किसी क्लास ऑफ पर्सनस की बात कर लो, यानी ग्रुप ऑफ पर्सनस की बात कर लो, अगर उन्होंने कोई इमोरल बिहेवियर किया है या कुछ उन्होंने गलत किया है, एक्सप्लॉयटेशन की है, उसके बारे में डिस्क्लोज देना, यानी एक पर्सन्स के बारे में Whistle Blowing की इंफॉर्मेशन देना या इमोरल बिहेवियर के बारे में इंफॉर्मेशन देना, वो होता है पर्सनल Whistle Blowing. ठीक है। फिर आता है corporate whistle blowing. Corporate whistle blowing का मतलब it refers to disclosures about the misconduct on the part of a company. कोई कंपनी के रिगार्डिंग मिसकंडक्ट की गई है, यानी मिसकंडक्ट ऐसा कुछ गलत किया गया है उसके बारे में डिस्क्लोजर देना, यानी कंपनी में कुछ गलत हुआ है उसके बारे में डिस्क्लोज करना, वो होता है कॉर्पोरेट Whistle Blowing. कॉर्पोरेट का मतलब ही कंपनी होता है, तो कंपनी में अगर कुछ गलत हो गया तो वो क्या कहलाता है? कॉर्पोरेट Whistle Blowing, यानी उसके बारे में अगर हमें इंफॉर्मेशन मिली हो तो। एंड लास्ट हमारे पास जो टाइप आता है वो है गवर्नमेंट Whistle Blowing, यानी disclosures about the wrong और immoral conduct on the part of government officials. किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के रिगार्डिंग कुछ गलत किया गया है उसके बारे में डिस्क्लोजर आना, या कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या डिपार्टमेंट्स में कुछ इमोरल एक्टिविटी या रॉन्ग एक्टिविटी हुई है उसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशंस को डिस्क्लोज करना, वो क्या होता है? That is government whistle blowing. तो टाइप्स इंटरनल मतलब विद इन ऑर्गेनाइजेशन, एक्सटर्नल मतलब आउटसाइड एजेंसीज, पर्सनल मतलब पर्सनल आपका पर्सनस के रिगार्डिंग, कॉर्पोरेट मतलब कंपनी और गवर्नमेंट का मतलब था आपके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग। ठीक है जी। तो ये टाइप्स, फीचर्स और a meaning of a whistle blowing part number 1 आपको यहाँ पे मैंने करा दिया। नोट्स आपके सामने लिखे हुए हैं, आप यहाँ से ले सकते हो। पीडीएफ चाहिए वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और अगर कोई प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो दोस्तों। तो आज की वीडियो में इतना ही है। जस्ट वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल पे भी मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक आपको पता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। Thank you very much.